जो कुछ मैंने खोया वो मेरी नादानी थी और जो कुछ पाया वो प्रभु की मेहरबानी थी। बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है मेरे और Mahavir के बीच में। ज़्यादा मैं मांगती नहीं और कभी वो कम देता नहीं, क्योंकि जिसके पास सब कुछ होता है उससे दुनिया जलती है और जिसके पास कुछ नहीं होता है उस पर दुनिया हंसती है। हमारे पास तो अहिंसा परमो धर्म है, जैन धर्म है, जिसके लिए सारी दुनिया तरसती है, सारी दुनिया तरसती है। ऐसे Mahavir का कुल हमें मिला है, ऐसा जैन धर्म हमें मिला है। जय जिनेंद्र, नमस्कार। मैं आपकी होस्ट और आपकी दोस्त anchor Ranjana Jain फिर से एक बार अपने चैनल पे आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, Mahavir का कुल हमें मिला है, जैन धर्म हमें मिला है और आज हम Mahavir के अनुयायी हैं, Mahavir के भक्त हैं और Mahavir के सिद्धांतों पर चलते हैं। हमारे जैन धर्म के शास्त्र में कहा गया है कि चौरासी लाख योनि के बाद हमें मनुष्य योनि मिलती है और इस मनुष्य योनि में जैन धर्म मिलना तो जैसे सोने पे सुहागा वाली बात होती है। तो ऐसा कुल हमें मिला है, तो अब हमें Mahavir के उन सिद्धांतों को अपनाकर अपने जीवन की सार्थकता को देना होगा और Mahavir की शान को बढ़ाना होगा। जी हाँ दोस्तों, Mahavir Jayanti जैसा पावन पर्व अब आने वाला है और हम हर साल इस पर्व को बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। इस वर्ष भी हम Mahavir Jayanti को बहुत ही खास हर्षोल्लास के साथ मनाएंगे। लेकिन ये Mahavir Jayanti का पर्व यदि आप और ख़ास बनाना चाहते हैं और यादगार बनाना चाहते हैं, यानी कि इस Mahavir Jayanti के ऊपर आप अपनी स्पीच दें या आप Mahavir Jayanti से संबंधित किसी कार्यक्रम का मंच संचालन अगर करते हैं तो उस कार्यक्रम में अगर जान लाना हो तो आप कुछ नया अंदाज देकर अपने कार्यक्रम को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, हम कहते हैं कि जब किसी खाने को टेस्ट को हमें बढ़ाना होता है तो हम उसमें मसालों का तड़का लगा देते हैं ताकि उस खाने का स्वाद और जायका और बढ़ जाए। उसी तरह अगर आप Mahavir Jayanti के ऊपर स्पीच देना चाहते हो या फिर Mahavir Jayanti के कार्यक्रम का मंच संचालन करना चाहते हो तो आपका कार्यक्रम और बेहतर से बेहतर हो सके उसके लिए क्या कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, वही जायका मैं आज आपको बताने वाली हूँ। बेहतरीन शायरियों के द्वारा आप अपने कार्यक्रम में जान ला सकते हैं, उस पर चार चांद लगा सकते हैं। तो आज ऐसी कुछ बेहतरीन शायरियों का कलेक्शन मैं आपसे शेयर कर रही हूँ जो आप Mahavir Jayanti के स्पीच में यूज़ कर सकते हैं, Mahavir Jayanti के कार्यक्रम के संचालन में यूज़ कर सकते हैं और अपने कार्यक्रम को बेहतर से बेहतर परिणाम देकर इस Mahavir Jayanti को और खूबसूरत बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं Mahavir Jayanti के ऊपर खास शायरियों के कलेक्शन को जो मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो शुरू करते हैं हम आज का ये खास वीडियो।
तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आने वाली Mahavir Jayanti की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई देना चाहती हूँ। और इस खास वीडियो को आप अपने बेहतरीन अंदाज से एक अच्छा अंजाम दे सकते हैं। एक बेहतर अंजाम के लिए एक बेहतर अंदाज बहुत ज़रूरी होता है। तो शुरू करते हैं हम वो शायरियाँ जो हम Mahavir Jayanti के ऊपर बोल सकते हैं। शायरी नंबर वन, प्रभु वर्धमान जिनवर सिद्धार्थ कुलचंदन, प्रभु वर्धमान जिनवर सिद्धार्थ कुलचंदन, त्रिलोक पूजनीय है माँ त्रिशला के नंदन। आलोकित है नवधरा दिव्य प्रकाश से, आलोकित है नवधरा दिव्य प्रकाश से, परमपिता Mahavir को करे शत वंदन, करे शत वंदन। शायरी नंबर टू, त्याग की बातें तो हर कोई करता है, त्याग की बातें तो हर कोई करता है, सत्य का नारा तो हर कोई कहता है। उतारे जो कथनी को करनी बनाकर जीवन में, उतारे जो कथनी को करनी बनाकर जीवन में, ऐसा Mahavir तो एकाध हुआ करता है, एकाध हुआ करता है। शायरी नंबर थ्री, जो युद्ध लड़े मैदानों में, जो युद्ध लड़े मैदानों में, वो इंसान वीर कहा जाए। और जो युद्ध लड़े अपने मन से, जो युद्ध लड़े अपने मन से, वो Mahavir हो जाए, वो Mahavir हो जाए। शायरी नंबर फोर्थ, भाव है तो भक्ति का सुमन जरूर खिलेगा, भाव है तो भक्ति का सुमन जरूर खिलेगा, एक बार तो मुक्ति का सिंहासन भी हिलेगा। श्रद्धा की गहराई मोती चुना करती है, श्रद्धा की गहराई मोती चुना करती है, चंदना बनकर देखिए वर्धमान जरूर मिलेगा, वर्धमान जरूर मिलेगा। शायरी नंबर फिफ्थ, इतिहास कांच के टुकड़ों से नहीं उज्जवल हीरो से बनता है, इतिहास कांच के टुकड़ों से नहीं उज्जवल हीरो से बनता है, इतिहास घास के तिनकों से नहीं फौलादी तारों से बनता है। जीवन के संग्राम में जो हिम्मत के हथियार डाल देते हैं, जीवन के संग्राम में जो हिम्मत के हथियार ढाल देते हैं, इतिहास ऐसे कायरों से नहीं Mahavir जैसे शूरवीरों से बनता है, शूरवीरों से बनता है। शायरी नंबर सिक्स, गौतम का मन Mahavir के प्रति आकृष्ट था, गौतम का मन Mahavir के प्रति आकृष्ट था, गौतम का प्रेम Mahavir के लिए अदृष्ट था। Mahavir के चौदह हजार साधुओं में, Mahavir के चौदह हजार साधुओं में गौतम का विनय और ज्ञान सबसे उत्कृष्ट था, सबसे उत्कृष्ट था। और सबसे अंत में शायरी नंबर सेवन, मुरझाए हुए फूलों को खिलाया नहीं जाता, मुरझाए हुए फूलों को खिलाया नहीं जाता, Mahavir आपके गुणों को भुलाया नहीं जाता। मुरझाए हुए फूलों को खिलाया नहीं जाता, Mahavir आपके गुणों को भुलाया नहीं जाता। अनेक उपकार किए भविजनों पर आपने, अनेक उपकार किए भविजनों पर आपने, आपको अनेकों का मसीहा कहा बिना रहा नहीं जाता, रहा नहीं जाता। तो दोस्तों, इस तरह की Mahavir Jayanti की ये जो स्पेशल शायरियाँ है, आप इनको यूज़ करके अपनी स्पीच को और अपने मंच संचालन कार्यक्रम को बहुत ही बेहतर से बेहतर बना सकते हैं और एक खूबसूरत सा अंजाम दे सकते हैं और इस Mahavir Jayanti को और ख़ास बना सकते हैं, क्योंकि इन शायरियों के माध्यम से आप उस कार्यक्रम में जान डाल सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इस तरह से हम Mahavir के सिद्धांतों और उनके जीवन से हमने बहुत कुछ सीखा है। उनके जीवन ने हमारे जीवन को एक बहुत बड़ी अहमियत दी है, हमें ज्ञान के प्रकाश से प्रज्वलित किया है। तो आज Mahavir के उन सिद्धांतों को याद रखते हुए, उन पर अनुसरण करते हुए सही मायने में हम जैनी हो जाए और Mahavir के सिद्धांतों पर चलकर जियो और जीने दो का नारा सार्थक करें और Mahavir के प्रति हम अपने धर्म में उनकी शान को बढ़ाएं, क्योंकि अब वक्त आ गया है कि हम Mahavir के सिद्धांत को अपनाकर दया करुणा का भाव जगाकर हम अपने जैनी होने का परिचय दें, क्योंकि हमारे लिए बड़े गर्व की बात है कि हम जैनी हैं और हमें जैन धर्म मिला है और ये जैन धर्म हमें अपने भाग्योदय से मिलता है, पुण्योदय से मिलता है। हमने पिछले कर्म बहुत अच्छे किए होंगे जो हमें जैन धर्म जैसा धर्म मिला, तो हम इस जन्म में भी अपने कर्मों को इतनी अच्छी पहचान दें कि हमारे आने वाला जीवन बहुत सुखमय हो। तो ऐसी उम्मीद और ऐसी आशा के साथ Mahavir को सिद्धांतों को अपनाकर अपने जीवन में हम आगे बढ़ते हैं। और आज सभी Mahavir के भक्तों से एक ही बात कहना चाहूँगी कि दिल की धड़कनों में अपने होने का एहसास करें, दिल की धड़कनों में अपने होने का एहसास करें, औरों पर न सही खुद पर तो विश्वास करें। निराश होकर बैठने की ज़रूरत नहीं, आओ इन अंधेरों में रोशनी की तलाश करें, रोशनी की तलाश करें। जी हाँ, ऐसी आशा और उम्मीद की किरण लेकर हमें निरंतर दया, करुणा और प्रेम के मार्ग पर चलना है और इसी के साथ हमें Mahavir के अनुयायी बनना है, उनके भक्त की पहचान हमें देना है। ऐसी Mahavir का युग हमें मिला है, ऐसे Mahavir की वाणी को श्रवण करने का हमें ये सुनहरा मौका मिला है।
अब हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने धर्म की रक्षा करें और आने वाली पीढ़ी को अपने धर्म के प्रति सशक्त बनाएं। हमारे बच्चों को वो शिक्षा दे, वो ज्ञान दे, वो जैन धर्म के महत्व को पूरी तरह से उनके जहन में डाले और उन्हें जैन धर्म का महत्व बताए। ये जिम्मेदारी अब हमारी बनती है, क्योंकि ये बच्चे ही जिन शासन के रखवाले हैं। इसलिए हमें इस कल्प वृक्ष को मजबूत रखना है और इसकी छाँव को घना रखना है। तो हमें जैन धर्म की रक्षा हरदम करना है, क्योंकि कहते हैं कि धर्म को संप्रदाय का गुलाम नहीं होने देंगे, धर्म को संप्रदाय का गुलाम नहीं होने देंगे, सच को झूठ के हाथों बदनाम नहीं होने देंगे, धर्म को संप्रदाय का गुलाम नहीं होने देंगे, सच को झूठ के हाथों बदनाम नहीं होने देंगे। हिम्मत के साथ संकल्प करें कि किसी भी कीमत पर, हिम्मत के साथ संकल्प करें कि किसी भी कीमत पर जैन धर्म की रोशनी को इन अंधेरों के हाथों नीलाम नहीं होने देंगे, नीलाम नहीं होने देंगे। ऐसी भावना हम सब में होना चाहिए, यही जोश हम सब में होना चाहिए। इसीलिए ये जैन धर्म हमारा धर्म है, हम सबका धर्म है। तो इसी के साथ दोस्तों अब वही बात कहूँगी कि अगर आपको मेरा Mahavir Jayanti की ये विशेष शायरियों का ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और आपका प्यार और सपोर्ट हमेशा मुझे इस तरह से देते रहिए। और कोई भी आपका सुझाव हो तो मुझे ज़रूर बताइए, क्योंकि इससे मुझे बहुत प्रोत्साहन मिलता है और आगे बढ़ने की जो मेरी प्रेरणा है वो और प्रबल हो जाती है। तो दोस्तों फिर एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए जय Mahavir, जय Mahavir, जय Mahavir.